हेलो दोस्तों, नमस्कार। ashakihope में आप लोगों का स्वागत है। ये जो मैं रेसिपी डाल रही हूँ, ये मडुवा के आटे का हलवा मैं बना रही हूँ। ये व्रत के समय, जितिया के समय मैं बनाई थी दोस्तों, तो उस समय मैं नहीं डाल पाई हूँ, तो आज मैं लेकर आई हूँ। तो देखिए दोस्तों, ये मडुवा के आटे का हलवा है। तो आइए चलिए हम लोग शुरू करते हैं बनाना। देखिए किस प्रकार बनाया जाता है दोस्तों। तो इसको आप किसी भी समय खा बना के खा सकते हैं, नाश्ते वगैरह में या कभी मन किया, क्योंकि जो है इसमें कैल्शियम बहुत होता है, तो ये हड्डियों के लिए भी फ़ायदा करता है। तो ज़रूरी नहीं है कि आप इसको केवल त्यौहार में ही बनाएं, जितिया के दिन ही बनाएं आप। इसीलिए मैं इस रेसिपी को दिखा रही हूँ, शेयर कर रही हूँ कि ये आप किसी भी समय, क्योंकि ये फ़ायदेमंद होती है। तो आइए चलिए हम लोग शुरू करते हैं बनाना। देखिए दोस्तों, इसमें सबसे पहले हमने daliya ले रखी है। ये एक कप के करीब daliya है, एक कप। तो इसको हम धुल लेंगे। और ये ragikaata है। अब हम चलेंगे गैस जलाकर हम कढ़ाई रखेंगे। हमारी कढ़ाई देखिए गर्म हो चुकी है। अब इसमें हम देसी घी डालेंगे। तो देखिए हम देसी घी डाल रहे हैं। इसके बाद हम मडुए का आटा इसमें डाल देंगे। और मडुए का आटा इतना धीमी आंच पे भूनेंगे और इतने अच्छे से भूनेंगे कि इसका कलर बदल जाए, यानी सोंधापन कुछ आने लगे। तो देखिए दोस्तों, मेरा ये भुन गया है, इसको हम निकाल ले रहे हैं। फिर हम इसमें फिर से हम घी डालेंगे और जो daliya को हम धुले हैं इसको हम इसमें डाल देंगे और इसको हम खूब भुनेंगे और क्रिस्पी होने तक भुनेंगे। क्योंकि दोस्तों ये धुल धुल दिए हैं ना, तो ये भीग चुकी है, तो ये चिपक भी सकती है। देखिए मैं खरोच खरोच के इसको जो हो भूनूंगी, ताकि इतना भूनूंगी कि जब तक ये तली न छोड़ जाए। तो देखिए ये मेरा गुड़ है, ये हम हलवा देसी तरीके से बना रहे हैं, मडुए का हलवा। तो दोस्तों आप इसको किसी भी समय बना सकते हैं, खा सकते हैं जब मन करे तब। देखिए ये चिपक रहा है, तो इसको खूब खरोच खरोच के हम इसको भूनेंगे अच्छे से। दोस्तों मेरा गला बैठा हुआ है, आवाज़ थोड़ी अच्छी नहीं है, माफ़ कीजिएगा, ध्यान ना दीजिएगा। तो दोस्तों थोड़ा समय लगेगा इसको भूनने में। और देखिए ये हमारा इस गुड़ को हम घोल लिए हैं, तो इस तरह करके हम गुड़ को घोल लेंगे। अब देखिए इसको, देखिए अब ये मतलब मेरा हाथ भी लग रहा है कि थक गया है। तो अब इसको हम चलेंगे, एक चम्मच निकालेंगे बड़ा, इसको हम चलाते हुए भुनेंगे। देखिए इससे थोड़ा सा आसानी से निकल रहा है। दोस्तों मेरा थोड़ा सा गला बैठा हुआ है, तो आप लोग उस पर ध्यान ना दीजिएगा।
तो देखिए, वीडियो डाले भी कई दिन हो गए हैं तो इसलिए हमने सोचा चलो आज डाल देते हैं ये मड़ुए की वीडियो, क्योंकि त्यौहार बीते भी कई दिन हो गए हैं जितिया का। तो देखिए, इसको घोल के डालना है इस पानी को तो इसको कई बार घोल के डालेंगे छान छान के, कि मतलब गुड़ अच्छे से घुल जाए, मेल्ट हो जाए पानी में। अब इसको चलाएंगे, फिर इसको ढक्कन से हम ढक देंगे कुछ देर के लिए, तो ये खोलने लगेगा। तो देखिए, ये हमारा खोलने लगा है, अच्छे से खोल गया है। तो इस daliya को हम कुछ देर पकाएंगे, ताकि मतलब जो आटा है मड़ुए का ये तो जल्दी पक जाएगा, और daliya को इसलिए पका रहे हैं कि इसको थोड़ा टाइम लगेगा पकने में। तो देखिए, हम इसको चला रहे हैं, इसको मतलब खूब जिसको कहते हैं फोड़ते हुए चला रहे हैं कि गुठली ना हो। देखिए, हम इसमें अंत में दूध भी डाले हैं और इसको खूब दबाते हुए चला रहे हैं कि सारी गुठलियाँ जो है इसमें की ख़त्म हो जाए। तो हमें आवश्यकता अभी और पड़ेगी दूध की, तो हम दूध डालेंगे। तो दोस्तों देखिए, फिर दूध डालना है। तो जब तक हम इसको चला रहे हैं, आप लोग हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। देखिए, अब चीनी भी डालना है लास्ट में थोड़ा सा, ताकि चीनी का भी टेस्ट आ जाए। देखिए, अब इसको खूब चलाएंगे और फिर एक तरफ हम कढ़ाई रखे हैं, कढ़ाई हमारी गर्म हो गई, उसमें भी हम थोड़ा देसी घी डाल दिए हैं, ताकि जो है देसी घी डाल दिए हैं ताकि जो है उसमें कुछ हम मेवे भून सकें। और इसमें दो चम्मच हम डाल दिए हैं देसी घी ऊपर से, क्योंकि टेस्ट आने के लाने के लिए तो डालना पड़ेगा ना। तो अब देखिए, उसको भी हम भून रहे हैं। देखिए, ये हमारा करीब करीब लाल हो चुका है ये ड्राई फ्रूट्स। तो इसको हम इसमें डाल के और फिर कुछ देर फिर चलाएंगे। देखिए, ये हम चला रहे हैं दोस्तों। अब देखिए, ये मेरा करीब करीब हो चुका है। अब इसको हम उतार लेंगे। थोड़ी सी लास्ट में इसमें हम हल्दी डालेंगे, क्योंकि कलर लाने के लिए, क्योंकि ये कलर जो है ना थोड़ा सा ज़्यादा मतलब डार्क दिखने लगता है। तो थोड़ी सी मतलब हल्दी डालने पे इसमें थोड़ी सी चमक आ जाती है, शाइनिंग आ जाती है, मतलब देखने में हलवा अच्छा लगता है। देखिए, कलर थोड़ा सा ज़रूर भी बदल गया है इसका।
तो दोस्तों इसमें कैल्शियम बहुत होता है ना, तो इसको आप किसी भी समय खाइए। ये डाइट वालों के लिए भी है अच्छा, तो आप खा सकते हैं। डाइट वालों के लिए भी अच्छा खासा ये है। अब देखिए हम जो है थाली को जो है ग्रीस कर रहे हैं। ये हलवा है, इसको चाहे ऐसे कटोरी में निकाल के सर्व करें या इसमें डाल के पीसेस काट दें, तो ठंडा होने के बाद ये पीसेस निकलती है एक एक। तो इसको आप किसी भी तरह ले सकते हैं दोस्तों। अब इसमें कुछ हम ड्राई फ्रूट जो हम ये खल्लर में जो है इमाम दस्ता में हम कूट लिए हैं, ताकि छोटे-छोटे हो जाएं, तो इसको भून के हम इसकी गार्निश कर रहे हैं दोस्तों। तो देखिए हम गार्निश कर रहे हैं। इसी तरह आप लोग बनाइए, खाइए और एंजॉय करिए किसी भी समय। अगली वीडियो में फिर हम मिलेंगे दोस्तों, तब तक के लिए दोस्तों टाटा बाय बाय, नमस्कार, खुश रहिए दोस्तों।